Hello friends, welcome to my YouTube channel BK exam cracker में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज मैं उत्तर प्रदेश GK GS quiz question लेकर आया हूं। सबसे महत्वपूर्ण टॉप थर्टी प्रश्नों को, जो कि आपके परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो पूरा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लें, क्योंकि नोटिफिकेशन बेल ऑन करने से जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा वह सबसे पहले आपको मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा कि राज्यपाल को है। प्रश्न नंबर टू है कि अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑप्शन है इलाहाबाद, मथुरा, अलीगढ़, सारनाथ। तो राइट आंसर क्या होगा? सबको पता होना चाहिए, राइट आंसर होगा डी, सारनाथ में स्थित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? गुप्त काल में प्रमुख केंद्र मथुरा, कौशाम्बी, प्रयाग या सभी थे। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा डी, सभी। मतलब मथुरा भी थे, कौशाम्बी और प्रयाग, ये सब जो है गुप्त काल में व्यवसाय और शिक्षा का कला के प्रमुख केंद्र थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अठारह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सबको पता होना चाहिए, आगरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म के वज्रयान शाखा का उदय उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ? बुंदेलखंड, सारनाथ, इलाहाबाद या मथुरा में? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सारनाथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सन में उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया? किस सन में रखा गया? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सन उन्नीस सौ सैंतीस में रखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ था? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मेरठ से जो है प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? उत्तर प्रदेश भारतीय गणतंत्र का एक पूर्ण राज्य किस सन में बना? तो प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर है बी, छब्बीस जनवरी सन उन्नीस सौ पचास को जो है ये पूर्ण गणतंत्र राज्य बना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के, के किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? किसान आंदोलन का नेतृत्व किस नेता ने किया? तो प्रश्न नंबर दस का राइट आंसर होगा डी, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? तो काकोरी षड्यंत्र कांड हुआ 9 अगस्त 1925 में। राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में चंद्रवार का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? खानवा का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? Right answer option number C, पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? कब किया था? राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में समूहगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? उत्तर प्रदेश में समूहगढ़ का प्रसिद्ध युद्ध कब हुआ था? इसका राइट आंसर है सी नंबर, सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? Right answer option number A, Fatehpur Sikri में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में चौखंडी स्तूप कहाँ स्थित है? राइट आंसर डी, सारनाथ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में अयोध्या में स्थित शिलालेख किस काल का है? किस काल का है? Right answer C number, Shunga काल का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में मुगल कालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर डी, आगरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? किस शासक का है? Option number C, Ashoka. Next question है कि उत्तर प्रदेश में अकबर की रानी जोधाबाई का महल कहाँ स्थित है? Option number A, Fatehpur Sikri में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में दिया सलाई बनाने का कारखाना नहीं है? बाईस नंबर का राइट आंसर है सी, आगरा में नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में त्रिवेणी स्ट्रक्चरल लिमिटेड कारखाना स्थित है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो प्रश्न नंबर तेईस का राइट आंसर है डी नंबर, इलाहाबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ स्थित हैं? तो उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने मित्रों चुर्क व डल्ला में स्थित है। राइट आंसर होगा डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का सूक्ष्म यंत्र बनाने का प्रमुख औद्योगिक केंद्र कौन सा है? प्रश्न नंबर पच्चीस का right answer option number A, Lucknow. Next question है कि उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है कौन सा है? लखनऊ में, गाजियाबाद में, वाराणसी में, कानपुर में। प्रश्न नंबर छब्बीस का राइट आंसर होगा डी, कानपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश कितने संभागों में विभक्त है? बारह, पंद्रह, तेरह, अट्ठारह। राइट आंसर होगा अट्ठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? उत्तर प्रदेश के जिले का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर होगा ए, जिलाधीश कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के की मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? किसके प्रति होती है? राइट आंसर होगा डी, विधानसभा के जो है उत्तरदायी होती है। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूरे उत्तर प्रदेश को कुल कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 404 जो है निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। तो इसी तरीके से आगे भी प्रश्नों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.